नमस्कार दोस्तों, NIS के Community Health Training Program में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आप जानते हैं कि Community Health Training Program एक बहुत ही important training program है जो कि Health Workers के लिए बहुत माहिनी रखता है इसमें Module No.3 यानि वेसा जो आप पढ़ रहे हैं आपात कालेईन और बचाव इससे रोगों से और उनका कैसे करें प्रबंधन यानि रोगों से बचाव और उनका प्रबंधन आपात कालेईन परिस्थितियों में इसमें करीबन साथ टॉपिक्स हैं जिसमें से की अभी तक आप इसको कमने केवल डिजीजेज वन कमने केवल डिजीजेज टू और फ़स्टेड लाइफ स्टाइल डिजीजेज और इन रोगों से बचाव यह लगववद अभी तक आप पर चुके हैं आप इनके सम्मनित वीडियो आप इनकी जानकारी ले चुके हैं यह बहुत फार्मोकोलाजी और ड्रेक्शन यानि औसिधी विज्ञान और औसिधी प्रितक्रिया यह बहुत इंपर्डेंट विस्टे क्यों हैं सबसे पहली बात है कि जितनी भी हाला कि एक स्वास्था कारेकरता को एक निश्यत मात्रा में और बहुत ही कम संख्या में औसिधियों को प्रियोग करने की इजाज़त दी गई है हमारे जो स्वास्था मंत्रा अले भारत सरकार की ओर से और जो हमारा विस्व स्वास्था संगठन है उसने भी जो अपना कारेकर्ण बनाया है उसमें भी बिल्कुल लिमिटेड जो औस्दी हैं उनको यूज करने की इजाज़त किसी की बॉडी में किसी भी तरह का कोई रेक्शन कर सकते हैं और कभी भी कर सकते हैं तो कई बार ये देखा गया है कि जो चिकित्सक हैं वो भी जब किसी को कोई औसधी देते हैं तो वो बड़ी साधानी इस बात की रखते हैं, क्योंकि जब डिरेक्शन होता है, और जो फास्ट रेक्शन होता है, उसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है. खास तोर से यद इंजेक्शन दिये जाते हैं तो इंजेक्शन बॉडी के अंदर जैसे ही उसकी औस दी जाती है और इमिडेटली रेक्शन होता है और कई बार उसके इतने गंभीर प्रणाम होते हैं कि जो पेसेंट है उसकी जान चली जाती है तो आज का टॉपिक जो बहुत महत्वपूर है हमारी जो स्वास्थेकार करता है जो भी इसलिए प्रसिक्षन की बात आती है कि एक स्वास्थेकार करता को प्रॉपर टेंड होना चाहिए उसको जानना चाहिए कि कौन-कौन सी ऐसी औसधी है जो रेक्शन करती है यद रेक्श क्या आपके पास में कोई ऐसी ओसिधी होती है जिसको आप दे करके उसको कम से कम ऐसी इस्थिति से बचा सकते हैं और इमीडेटली उसे डॉक्टर के पास अच्छे अस्पताल को रेफर कर सकते हैं तो यह बड़ी जुम्यदारी है बड़ा काम है तो इस विस्थे पर चर्चा अपतफ़े नेथी जी आशकार सिंद्ऌदी की में कौन-कॉनसी नेथी आपको बताएंगे कि कौन-कॉनसी वह इंपडिन्ट आउस्थिया है जो रेक्शन करती हैं कौनसी आउस्दिया है जो आपको जानकारी होनी चाहिए किसका उप्यों आप कर भी सकते हैं और यह रेक् आर्थियों जैसे की डॉक्टर पवन ने आपको बताया आज हमारा टॉपिक है और विज्ञान और और प्रतिक्रिया यह बहुत ही महत्पून टॉपिक है हम सब के लिए क्योंकि और शदी का शरीर में किस प्रकार प्रयोक किया जाए कि उसके हमें मनोवांचित रिजल्ट मिले कम से कम साइड इफेक्ट या उसके जो आफटर इफेक्ट जो हम और प्रतिक्रिया बोल रहे हैं वह मिले क्योंकि हर और शदी का हर शरीर में अलग-अलग रियक्शन होता है तो सबसे पहले हम थोड़ी से इसके बारे में जानकारी देख लेते हैं कि और शदी शरीर की शरकरा को कोई बेक्टीरिल संक्रमन को खत्म करती है तो कोई खांसे जुखाम को ठीक करती है यह उजदिया अनेक प्रकार की क्रियाओं के द्वारा हमारी विमार्यों को दूर करती है प्रारंग में ओश्दिया पेड़ पोधों जीव जन्तों से आईरवेद के अनुसार प्राप्त की जाती थी लेकिन जैसे जैसे रसायन विज्ञान का विस्तार होता गया नए नए तत्वों की खोज हुई तथा उनसे नए नए ओश्दिया प्रित्रम विधी से त्यार की जैसे एलोपेथी यानिकी जो हमारी आधमी चिकित्सा प्रणाली है उसमें दवाईयों का प्रियोग रसायनिक प्रतीक्रिया में प्रियोक्त होने वाले सक्रिय घटों को प्रिथप करके उसके शुद्धतम रूप में किया जाता है ओश्दियों के कल्म के साथ-साथ उनकी सही मात्रा अर्था डोस का जानना और देना बहुत ही महत्पूर्ण है क्योंकि सही मात्रा में दिया हुआ विश भी अम्रित के समान कारे करता है और वहीं सही मात्रा में ना दिया हुआ अम्रित भी विश के समान कारे करता है और साथ हम यह भी देखते हैं कि एक ही ओश्धी, एक व्यक्ति में फाइदमन, तो किसी दूसरे व्यक्ति में गंभी प्रतीक्रिया या अलर्जी उत्पन कर देती है अता हमें इन ओश्धियों के गुंधर्म, उनकी सही मात्रा, उनके आफ्टर इफेक्ट्स, उनकी प्रतीक्रिया के विशे में पता होना चाहिए ताकि हम किसी भी विप्रिश्थिती से बच सकें तो आए हम जानते हैं कि ये सब हम कैसे जानेंगे ओश्धी क्या है या ओश्धी विज्ञान क्या है इसमें क्या-क्या होता है आए हम इस पे एक नज़र डालते हैं सबसे पहले जानते हैं कि ओश्धी क्या है औश्दी क्या है? औश्दी वह पदार्थ है जिनकी निश्चित मात्रा शरीर में निश्चित प्रकार का शारिविक या मांसिक असर दिखाती है इनका प्रियोजन चिकितसा में होता है जैसा कि हम आपको बता रहे हैं ओश्दी वह पदार्थ है कि जिनकी निश्चित मात्रा, एक निश्चित मात्रा में ही यह ओश्दी दी जा सकती है और वह एक निश्चित प्रकार का आपके शरीर या मन पर असर दिखाती है जैसे अभी हमने आपको बताया कि कुछ जो ओश्दियां है वो रख्तच आपको नियंत्रित करती हैं या कुछ शरकरा को नियंत्रित करती हैं कुछ खांसी जुखाम या श्वसंत अंत्र पर कारे करती हैं तो यह आपकी जैसे शारिरिक आपकी प्रणाली पर असर करती हैं इस किसी भी पदार्थ को औश्दी के रूप में प्रयोग करने के लिए उस पदार्थ का गुण, मात्रा अनुसार वहवार, शरीर पर विभिन मात्राओं में होने वाला प्रभाव, इन सब की जानकारी आपरिहारे अर्थात बहुत जरूरी है हम किसी भी पदार्थ को औश्दी के रूप में प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन उसका औश्दी के रूप में प्रयोग करने के लिए उस पदार्थ का गुण क्या है, उसकी मात्रा के अनुसार वहवार क्या होगा, यदि हम उसको कम मात्रा में देते हैं, तो उसका गुण क्या हो होना बहुत जरूरी है तब ही हम किसी पदार्थ को ओश्धी के रूप में प्रियोग कर सकते हैं आए अब जानते हैं ओश्धी विज्ञान क्या है जीव विज्ञान अर्थार बायलोजी की वह शाखा जिसमें विभिन रोगों में होने वाले ओशधियां उनकी मात्रा और शरीर के विभिन भागों में उनकी प्रतिक्रिया का अध्यन किया जाता है ओशधि विज्ञान कहलाती है अर्थार बायलोजी की वह शाखा जिसमें हम विभिन रोगों में जो हम ओशधियां प्रयोग कर रहे हैं उनकी कितनी मात्रा शरीर के विभिन भागों में किसके संग में कितनी प्रत्री किया करती है इस चीज का अध्यन जिस विज्ञान में किया जाता है जिस शाखा में किया हम आपको बता रहे हैं जैसे की एंटिबायोटिक्स जो बेक्टीरिया के विरुत प्रियोक्त होने वाली प्रतिजैविक ओश्थी हैं जैसे की पैंसिलीन इन सबके नाम आपने सुने ही होंगे दूसरा प्रकार है एनालजेसिक्स जो की हम दर्द निवारक ओश्थी जिसे कहते हैं उसकी रूप में प्रियोक करते हैं जैसे पैरासेटामोल एस्परिन आदी एंटी पाइरेटिक्स जोड़को कम करने वाली योश्थीयां जैसे पैरासेटामोल नीमसुलाइड आदी एंटी हेलमेंधिक जिसको हम क्रिमी नाशक कहते हैं जैसे एलबेंडाजोल पैरेन्टल मेबेंडाजोल आदी Anti-Ammoebic, Amoeba जनित अतिसार में फ्रिप्थ होने वाली दवाईयां जैसे Metranidazole, Tynidazole आदी Anti-Allergic, Allergic को दूर करने वा उनसे बचने वाली होशनी जैसे Avil, Cetrizin, आदी Antiseptic, शरीर में संक्रमन से बचाव के लिए जैसे Detol, Savlon, आदी Antiseptic जो है आपकी Antibatic से अलग होती है तो इसलिए इनके साथ में इसको ना जोड़ा जाए Antiseptic है जो शरीर में संक्रमन से बचाव कर रही है आपको बहारी जो संक्रमन है उससे आपका जो बचाव कर रही है Antiseptic है Disinfectant जो कि हम वस्तों का वी संक्रमन करने के लिए जैसे लाइजोल, क्रिसोल, फिनाइल आदी यूज़ करते हैं उनको हम Antiviral ओश्धी के रूप में प्रयोग किया जाता है Antifungal ओश्धियां जो कि Antifungal जो दद्रू हम बोलते हैं खात, खुजली होती है उस फंगल संक्रमन को नश्ट करती हैं जैसे Clotrimazole आदी आईए अब जानते हैं कि ये ओश्धियां किन-किन रूपों में दी जाती हैं जैसे हर ओश्धि का कुछ न कुछ रूप होता है कुछ टैबलेट में दी जाती हैं, कुछ कैपसुल में दी जाती हैं, कुछ सिरफ फॉर्म में हैं तो आईए हम जानते हैं कि इन ओश्धियों को दिये जाने वाले रूप कौनकों से हं और सथियों को दिये जाने वाले रूप डाबलेट जैसे हम पär सिटव अधी जो है वह हमारी completely फो में आयरेन की tablets आती हैं केल्शं की tablets आती हैं तो यह सब tablet फॉरम में हैं capsule MPS alien M masters lian added यह जित्ने भी हैं आपके capsule form में हैं sergeäch ऐने होakte दी जाने वाली आरधाद इनहेल करके जो हम देते हैं जैसे हम दमा में सर्दी में फिरुप्थ होने वाली जैन उनको हम इनलेशन के फिरूपई देते हैं इंजेक्शन बहुत से दर्द निवारक औश्धियां ग्लुकोज एंटीबियोटेक्स विटामिन आधी जो है इंजेक्शन की फॉर्म में अर्थात आपके शरीर में सुई के माध्यम से दिये जाते हैं तो यह भी आपका एक फॉर्म है औश्धि को देने का एक रूप है जो क आपके शरीर में दिया जाता है ओंट्मेंट जैसे सोफ्रमाइसीन बीटादी जो की क्रीम जैसे जिनका रहता है जो स्ट्रक्चर है की क्रीम है वह है आपकी ओंट्मेंट के लाती है तो यह भी आउश्धि देने का एक तरीका है कि आप इसको टॉपिकली अर्थात स्किन प देते हैं फिर है चिपकाने वाली पट्टी जिसे स्ट्रिप्स जैसे ग्लीसरीन स्ट्रिप आती है इस तरह से एक यह भी एक तरीका है दवाई को देने का Suppository, जो कि हम anal जो root है आपका, उसमें लगाते हैं, पेशन को दवाई देते हैं, यह भी एक तरीका है, जैसे हम dulcolex आता है, glycerin की suppository आती हैं, तो यह भी एक ओश्धी देने का रूप है, जो कि हम anal अर्थाथ जो गुदा के माध्यम से दी जाती है Powder, फंगल साथी के नियंदरन के लिए antifungal powder जो आपका दिया जाता है, तो powder भी एक तरह से आपका ओश्धी देने का रूप हो गया Sustain Release Implant, अर्थाथ जैसे insulin है या दर्द निवारक या hormonal implant की आपको तवचा के माध्यम से एक दवाई का कुछ हिस्सा आपकी skin में नीचे दे दिया जाता है, वो धीरे धीरे release होता रहता है, जिससे शरीर में दवाई पहुँचती रहती है आईए अब जानते हैं ये जो हमने दवाईया पढ़ी हैं, जो हमने ओश्धिया देखी हैं, तो इनको देने का एक मातरा होती है, एक समय होता है, जिसके लिए डॉक्टर जो है एक संकेत प्रियुक्त करता है तो स्वास्ते कर्मियों को जब हम देखते हैं कि डॉक्टर ने कोई पर्चा लिखा है, उसमें दवाई कितनी बार देनी है, पेशन्ट को कैसे बताएंगे कि आप ये दवाई दिन में एक बार देनी है, या दो बार देनी है, तीन बार देनी है तो ये सब चीजें एक माध Plaziff बना रखा है, जो संकेत बना रखे हैं, जिसके माध्यम से आप जान सकते हैं, कि डॉक्टर ने एक पेशन को दवाई कितनी बार के लिए प्रिस्क्राइब करी है, कितनी बार के लिए कहा है, तो आएए देखते हैं, कि दवाईयों की मातरा और समय के लिए प्रिफ्प संकेत क्या-क्या है सबसे पहले है Ođडी जैसे हम बोलते हैं कि जिसको हम रोज दिन में एक बार देंगे दवाई को उसके लिए हम Ođडी लेखेंगे जैसे हम लिखते हैं 1 Ođडी या 2 Ođडी की एक ही बार दवाई लेनी है दिन में एक गोली रोजाना या दो गोली एक बार लेनी है BD रोजाना दिन में दो बार जैसे हम बोलें कि एक सुभा शाम देनी है या दो सुभा शाम देनी है तो बारा बारा घंटे के अंतर पिर आपको ये गोली देनी होती है TDS, रोज दिन में 3 बार जैसे हम बोलते हैं सुबा, दोपहर, शाम कि हमें ये दवाई 3 बार देनी है पेशन को 8-8 घंटे के अंतर पर तो वह TDS कहलाता है तो उसमें डॉक्टर आपका लिखेगा TDS कि 1 TDS या 2 TDS तो इस तरह से ये आपका लिखा जाता है चोथा आपका होता है QD अर्था दिन में 4 बार कि हर 6 घंटे पे आपको मरीज को दवाई देनी है कि जैसे डॉक्ट लिखे 1 QID की एक एक गोली जो है या सिरप के लिखे की एक एक चम्मस, दो दो चम्मस दिन में 4 बार देना है तो उसको वो QD लिखेगा फिर हम लिखते हैं एक दवाई के लिए HS, कि जिसको केवल रात को सोते समय पेशन को देनी है उसके लावा नहीं देनी है तो उसके लिए हम लिखते हैं HS, SOS का मतला होता है आवशक्ता पढ़ने पर जैसे आपने कई प्रिस्क्रिप्शन में देखा होगा डॉक्टर की की पेरसिटामोल लिखा उन्होंने SOS लिख दिया या फीवर आया तो हम बोलते हैं कि अगर बुखा रहा है तब ही देना अन्यथा मत देना तो उसके लिए लिखा जाएगा SOS आये अब जानते हैं अभी तक हमने पढ़ा कि ओश्धी क्या है ओश्धी विज्ञान क्या है उनके लिए प्रिप संकेत क्या है तो हम अब जानते हैं कि ओश्धी प्रतीक्रिया अर्थाथ ड्रग रियक्शन किसे कहते हैं ओश्धी प्रतीक्रिया किसी ओश्धी के लिए जाने के कारण जब ओश्धी ली जाती है ओश्धी के लिए जाने के कारण शरीर या मन पर पढ़ने वाले प्रतिकूल प्रभाव या दुश प्रभाव को ओश्धी प्रतिक्रिया कहते हैं अर्था जो हमने आउश्धी दी है किसी patient को, हमने आउश्धी दी है कि ये काम ठीक करेगा, लेकिन अगर वो काम ना हो करके कुछ और हमें देखने को मिल जाए प्रभाव, तो हम उसको आउश्धी प्रतिक्रिया कहेंगे, तो ये ज़्यादा तर प्रभाव आपके प्रतिकू होते हैं या दुष्प्रभाव होते हैं, इसको हम आउश्धी प्रतिक्रिया कहते हैं। यह किसी एक ओश्धी की एक मात्रा दिये जाने से अर्थात एक बार दिये जाने से या लंबे समय तक किसी एक ओश्धी को दिये जाने की कारण हो सकती है या किनी दो या तीन ओश्धियों के सहियों का परिणाम भी हो सकती है कई बार हमने देखा हूँ कि एक ही बार हमने दवादी बोलते हैं कि एक ही दवा दी है, एक ही बार दवा दी है लेकिन पेशन को एकदम से घभरात हो गई, बिचैनी हो गई, या सारे शिरीश से चकते निकल निकल आए तो किसी ओश्दी को हम एक मातरा दिएंगे तब भी हो सकती है या किसी मनिश्य को कि हम लंबे समय तक एक ही ओश्दी दे रहे थे उसके कारण भी ड्रग अलर्जी या यह reaction हो सकता है कि जैसे हम बोले कि यह तो हम कितने समय से खा रहे हैं यह दवाई अब क्या reaction कैसे कर गई ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि हम एक ही बार में कोई दवाई शरीर में reaction कर जाए लंबे समय तक दिये जाने के कारण भी वह ओश्दी शरीर में reaction कर सकती है या फिर हम किनी दो या तीन ओश्दियों का संयोग किसी patient को देते हैं तो उसका परिणाम भी ये ड्रग reaction के रूप में आ सकता है कि हो सकता है कि वो दो या तीन combination जो बने हैं आपस में एक दूसरे की विपरीत हों जो शरीर में ठीक से काम नहीं कर पा रहे हैं और शरीर में विपरीत परिणाम देखने को मिल सकते हैं आप जानते हैं ओश्धी प्रतिक्रिया के प्रकार कितने हैं यह दो प्रकार के होते हैं ततकाल उत्पन प्रतिक्रिया जिसे हम immediate reaction कहते हैं दूसरा है देर से उत्पन या लंबित प्रतिक्रिया अर्था delayed reaction तो इनके बारे में हम थोड़ा विस्तार से जानेंगी कि ततकाल उत्पन प्रतिक्रिया क्या है और देर से उत्पन प्रतिक्रिया क्या है ततकाल उत्पन प्रतिक्रिया जिसे हम immediate reaction बोलते हैं कि दवाई को तुरंत लिया और हमें कोई प्रतिक्रिया देखने को मिली औशदी लेने के तुरंत बाद होने वाली प्रतीक्रिया ततकाल उत्पन प्रतीक्रिया कहलाती है इसे एनफाइलेक्टिक रियक्षन भी कहते हैं जैसे कि आपने किसी भी मरी उसको कोई दवाई दी और तुरंत उससे एकडम से आपको शरीर में कोई ना कोई प्रभाव देखने को मिला तो उसको हम ततकाल उत्पन प्रतीक्रिया कहते हैं और इंग्लिश में हम इसे बोले एनफाइलेक्टिक रियक्षन कि एकडम से तुरंत पूरे शरीर में इसका असर देखने को मिलता है तो जैसे आप चित्र में देख सकते हैं कि कभी पेशन के मूँ सूझ गया या उसके चकते पढ़ गए एकडम से सारे शरीर में पूरे शरीर में सूझन आ गई तो यह है एकडम एनफाइलेक्टिक रियक्षन होता है इसे एनफाइलेक्टिक रियक्षन कहते हैं यदि तुरंत अस्पताल में इसका इलाज ना किया जाए तो व्यक्ति का जीवन संकट में पढ़ सकता है और प्रात्मिक उप्चार के बाद पीडित व्यक्ति को तुरंत अस्पताल ले जाना चाहिए ताकि उसके जीवन को हम बचा सकें और उसकी तुरंत हम मदद कर सकें ताकि शरीर का कोई भी अंग डैमेज होने से बचाया जा सकें इसके लक्षन कैया है? बेचैनी, घबराहट, सांस लेने में कठनाई, कम-पन, तवच्हा में थंडा पन जब आप महसूस करेंगे, देखेंगे पेशन को आप दवाई किसी को दी है तो एक्दम से बेचैनी होनी शुरू हो गई है गबाहट हो गई है सांस लिने में उसे दिक्कत होने लगती है शरीर में कंपन आ जाता है, ठंड लगनी शुरू हो गती है त्वचा में ठंडा पन आ गया, आपने महसूस करते होंगे कई बार की पेशन को इदम से हाथ या पैट ठंडे पड़ गए हैं, बोलते हैं कि इसके तो हाथ पैट ठंडे पड़ गए हैं, त्वचा बिल्कुल ठंडी हो गई हैं, तो ये सब लक्षन इसके तत्काल जो आपकी प्रतिक्रिया होती है, दवाई की उसके लक्षन है, इसके अलावा रक्त चाप का कम होना, नब्स का कम होना, शरीर में चकत्ते हो जाना, ये सब आपके तत्काल प्रतिक्रिया के लक्षन होते हैं, अगर आप किसी भी पेशन्ट में ये लक्षन देखें, तो तुरंत उसको आपको medical aid देनी है जो कि हम आगे आपको बताएंगे और तुरंत उसे हस्पता लेके जाना है ताकि उसकी जीवन को बचाया जा सके आए देखते हैं दवाएं जो सबसे ज़्यादा प्रतिक्रिया करती है इन में सबसे उपर है पैंसलिन ग्रूप की दवाएं यह पेशन को किसी भी पेशन को देने से पहले एक हम आगे जैसे पढ़ेंगे इस सें़ित टेस्ट कराते हैं क्युंकि इन दवाएं से सबसे ज़्यादा प्रतिक्रिया होती है में सबसे जाधाerson देखने को मिलते हैं या जाइलोकेन गुरुप की दवाये जो होती हैं उनसे रियक्शन मिलते हैं रक्त ट्रांस्विशन के बाद भी आपकी जो शरीर है वह बहुत ज्यादा प्रतिक्रिया देता है तो यह भी हमें देखना चाहिए कुछ दर्द मिवारा कोश्दियां जैसे प्रतिक्रिया करती हैं अगर किसी कंबिनेशन के साथ हम इसको देते हैं तो इन सब दवायों को प्रियोक करने से पहले आप सेंसिटीविटी टेस्ट अवश्य करा ले और सावधानी से इनका प्रियोक करें आईए अब जानते हैं देर से उत्पन या लंबित प्रतिक्रिया के बारे में जिसे हम delayed reaction कहते हैं यह दवा देने के थोड़े समय पश्चात होने वाली प्रतिक्रिया है जिसे हम लंबित प्रतिक्रिया कहते हैं यह कुछ घंटों से लेकर कुछ दिनों में होने वाली प्रतिक्रिया है बिना डॉक्टर की सलह के कोई दवाई ना दे और हट हो गया तो यह तुरंत में हैं लेकिन जैसा आप नाम से जान सकते हैं कि देर से उत्पन या लंबित प्रतिक्रिया अर्थात देर से इसका रेक्शन हमें देखने को मिल रहा है तो यह आपको थोड़े समय के परशाद कि कुछ घंटों से लेकर की जूरूरी निया कि एकद आप से कोई दवाई ना दे और दवाई देने के बाद मरीज में होने वाले परिवत्नों पर वो नज़र रखें देखें कि कि किसी को कोई प्रतिक्रिया तो नहीं हो रही है कि इस लंबित प्रतिक्रिया को हम तीन भागों में बांटते हैं आये जानते हैं कि यह क्या-क्या सबसे पहला है स्थानिय समाने प्रतिक्रिया अर्थात जो लोकल रियक्षन होते हैं इसके अंतर का त्वचा पर लाल चकते खुजलाहाट और नाक में सुरसुरहाट महसूस होती है आपने देखा होगा कि कुछ पेशन्स पे या कुछ लोगों में एकदम से एकदम से या फिर जर्धार आव फिर्बोन में कुछली होने शुरू हो जाती है तो यहाट समाने प्रतिक्रिया की लोकल रियक्षन है कि कोई दवाई देने के बाद आपको इस तरह की जो जो शिंटम्स हो लक्षण है वो महसम और दूसरा है तंत्रिय प्रतिक्रिया अर्था शिस्टेमिक रेक्शन की जो आपके श्रीर के तंत्र है 11 के तंत्रम आधी प्रभावित हो सकते हैं है इसमें एक तंत्र भी प्रभावित हो सकते हैं और एक से अधिक तंत्र भी प्रभावित हो सकते हैं तो ये आपका ये भी लंबित प्रतीक्रिया के अंदर ही आता है तीसरा है तंत्रिया शाररिक प्रतिक्रिया अर्थात कि आपके तंत्र पे भी और श्रीर पे क्या इसका असर हो रहा है इसमें श्रीर के अलग-अलग तंत्र अलग-अलग ओश्दियों से अलग-अलग तरह से प्रभावित होते हैं कि जो आपका श्रीर है इसमें जरूरी नहीं कि आपका एक ही अंगो एक ही तंत्रो तो कुछ भी हो सकता है और अगर आपने दो दवाए दी है तो उससे अलग-अलग गोश्टियों से अलग-अलग तरह से प्रभावित हो सकता है जैसे अगर आप किसी पेशिंट में क्लोरोकीन देते हैं तो यह रक्त को नश करती है और साथ में हीमोलेटिक अनीमिया पैदा करती है समानेता यह बहुत सुरक्षित दवा होती है लेकिन कभी-कभी बेचैनी और शरीर पर लाल चकत्ते भी पैदा कर देती है और इसको अगर बहुत जादा हाय डोस में दिया जाए तो लीवर पे भी यह असर कर सकती है तीसरा है निमसुलाइट यह 6 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को नहीं देते हैं यदि हमें यह देना पड़े तो किसी डॉक्टर की देखरेक में या बहुत जरूरत होने पर ही उनके कहे अनुसार ही देना चाहिए अदर्वाइस यह यक्रित और गुर्दें पर बहुत बुरा प्रभाव डालती है यह जो भी हमने आपको बताएं यह कुछ ही दवाएं थी इनके अतरिक एक बहुत लंबी लिस्ट है जो कि हैं इसमें शामिल है लेकिन समय भाव के कारण हम आप हमने आपको कुछ महत्पून जानकारी दी है जो जरूरी है तो यह सब चीजों को आपको ध्यान रखना है इनके अतरिक्त सलफा ग्रूप की दवा, पैंसलिन ग्रूप के एंटिबायोटिक, सालब्यूटमोल, थियोफाइले नादी दवाईयां भी अक्सर प्रतिक्रिया उत्पन कर सकती हैं तो इनको देने के लिए आपको बहुत सावधानी की जरूरत है और किसी चिकितसक की प्रतिक्रिया से बचा जा सके यह बहुत जरूरी है अगर आपने देख लिया है कि किसी व्यक्ति को किसी दवाई से अलर्जी हुई है या उसकी वज़े से उसकी शरीर में कोई रियक्शन हुआ है तो उस दवा का नाम आपको अवेस्टिन नोट करना चाहिए और पेशन को भी बताना चाहिए कि वह कहीं भी दवा लेने के लिए जाए तो सबसे पहले डॉक्टर को बता दे कि उसे इस दवा से अलर्जी है ताकि डॉक्टर वह दवा ना लिखे और उस जो दवाई की प्रतिक्रिया है जो अलर्जिक रियक्शन है उससे वह मरीज जो है वह व्यक्त स्वास्थेकार्यकर्ता की भूमिका अगर किसी पेशंट में किसी ओश्धी की प्रतिक्रिया हुई है तो और व्यक्ति व्यस्क है मतलब व्यस्क है तो उसे एविल की 25 ग्राम की गोली और बच्चे को 10 मिलिग्राम की गोली तद काल खिला दे बहुत छोटे बच्चे में दवा की मात्रा उसकी वजन के अनुसार दें अर्थात अगर बच्चा क्या वजन कम है तो कम ही दवा जाएगी तो यह जरूर ध्यान दें कि बच्चा छोटा है या बड़ा है अगर बच्चा 5 साल से छोटा है तो उसके वजन के अनुसार ही उसको कहें कि क्या देना है अन्य तो आप अपने चिकितसक को अवश्य बताईए कि यह दवाई देने के बाद पेशन को क्या हुआ है तो उनको आप फोन पे सारी जानकारी वेकर के जो वह बताएं वह अन्य दवाईयां दें और यह सब करने के बाद तुरंत आपको मरीज को ततकाल निकटस्त हस्पताल भिजने का प्रभंध करना है तो यह सारे चीज स्वास्थेकारपटा को करनी है अब ध्यान देते हैं कि स्वास्थेकारपता क्या ना करें घंभीर प्रतिक्रिया उत्पन करने वाली कोई भी दवा चिकित्सक के परामर्शनुसार उतनी ही मात्रा में दें अपने मन से नहीं कि अगर आपको पता है कि जैसे अभी हमने कुछ दवाईयों के नाम आपको बताए कि इसमें गंभीर प्रतिक्रिया होती है हो सकती है तो वह दवा चिकित्सक के परामर्शनुसा ही दे और उतनी ही मात्रा में जिपने जितना की चिकित्सक ने बताया है। डेक्सोना इंजेक्शन भी बिना जिकात की सलहा के नहीं देना चाहिए अगर आप सोचए कि डेक्सोना दे देते हैं तो इससे पेशिन को अराम हो जाएगा। ऐसा नहीं है वह भी आपको बिना चिकित्सक की सलाके नहीं देना है और उतनी ही मात्रा में देना है जितना की डॉक्टर आपको बताएं मरीज की गंभीर स्थिती का आकलन करें परंतु खुद उपचार करने की कोशिश ना करें अर्थात आप देखें कि मरीज जो है उसकी स्थिती कितनी गंभीर है लेकिन आप यह ना सोचे कि अब आप खुद डॉक्टर बन जाएं और उसका इलाज करना शुरू कर दें आप जैसे हमने आपको बताया कि उसकी वस्तु स्थिती को आप डॉक्टर को फोन पर बताएं और डॉक्टर के कहने पर ही दें और ततका लोश्डिय प्रतिक्रिया को ध्यान में रखते हुए हस्पताल आदी ऐसी जगह पर ही दें जहां पर इसको अगर किसी को प्रतिक्रिया हो जाती है तो उसका इलाज किया जा सके ना कि किसी स्थानी जगह पर ताकि यदि दवा से कोई प्रतीक्रिया होती है तो उसका तुरंत रव्चार किया ज़से अगर हम इंजख्षन वगरा देते हैं कोई तो कोई injection मंद नहीं दें कि कोई वात में का इंजेक्शन एंजर्पनार प्रत्म का अजयेगा भिखाया तुरं तंसर आएगा यह यह फिर आपने है ऐसा आप अपने मन से ना दें किसी डॉक्टर के कहने पर ही इंजेक्शन दें क्योंकि किसी भी दवाई से कभी भी औश्धिय प्रतिक्रिया हो सकती है तो और इस चीज़ को ध्यान में रखें यदि आप नसों में इंजेक्शन लगा रहे हैं वेंस में इंजेक्शन लगा हैं तो आप हस्पताल या फी क्लिनिक ऐसी कोई जगह पर जहां पर कि इस अगर आपको पता चलता है कोई एनफालेक्टिक रियक्शन बॉडी में हो गया है तो तुरंत उसका उपचार किया जा सके ऐसी जगह पर आपको इंजेक्शन लगाना है आईए अब जानते हैं कि ए को ट्राइमेकोजोल आईरन और फोलिक असिड की टाबलेट्स क्लोरोपीन टाबलेट एविल टाबलेट गौज पीसीज बैंटेजीज रूई साबून जैंसन वायलेट डिस्पोजेबल प्रसूती केट थर्मामीटर कैंची ब्लड प्रेशर मापने की मशीन जो भी हमने बीव हैं उस जगह पर आपको किस चीज की जरूद पड़ेगी आपका dos बड़ यह सब आप अपनी केट got a परामश के नुसार पूरीगर सकते हैं तो इस प्रकार अने ह। देखा कि ऊष्धी क्या है आश्ची विञ्यान क्या है और थीकी प्रतीzhiya शरीर में कैसे कैसे हो सकती है कि यह तुरंद भी हो सकती है लंबित भी हो सकती है और हमने यह भी देखा कि इनकी चिकिस्टा कैसे की जानी चाहिए और आपने यह भी जाना कि जो डॉक्टर है जब मरीज को दवाई लिखते हैं तो उनको कितनी मात्रा में देना है कितने समय देना है तो उनके जो जो दवा डॉक्टर ने बताई है वही दें ताकि अनावशक परिणाम या जो हम बोलते हैं प्रतिकुल परिणाम से हम बस सकें मरीज का हम भला करने के लिए जा लेकिन हम उसका कुछ नुकसान करते हैं यह हमें नहीं करना है तो इसलिए जो डॉक्टर कहे उसके अनुसार हैं और भविश्य के लिए भी नाम याद रखना है उस पेशन को आपको बता के रखना है कि यह दवाई आगे से आप नहीं लेंगे तो इस प्रकार आप इन सब चीजों को ध्यान रखेंगे तो एक आप अच्छे स्वस्थ से करता बन सकते हैं आपके आगे के भविश्य के अच्छी शुब कामनाओं के साथ यहीं पर हम विश्राम लेते हैं धन्यवाद